Welcome guys, RUHS MKS channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए RUHS MKS channel को और पाइए Rajasthan nursing paramedical pharmacy का latest update. So guys, finally Rajasthan वालों के लिए खुशखबरी आ चुकी है, जिन्होंने नर्सिंग, पैरामेडिकल, बीपीटी, फार्मेसी इन सभी के एंट्रेंस एग्जाम के लिए जो फॉर्म भरा था उन सभी के लिए गवर्नमेंट ने खुशखबरी आप सभी को दे दी है। जी हाँ बिल्कुल, खुशखबरी बहुत अच्छी दी है आपके लिए और साथ में हम एडमिट कार्ड को लेकर भी बात करने वाले इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये खुशखबरी आप सभी के लिए है, क्योंकि पहले आपको पता है कि एंट्रेंस एग्जाम ओनली जयपुर में होता था, बट अब की बार एंट्रेंस एग्जाम काफ़ी सारी जगह पर होगा। जी हाँ बिल्कुल, काफ़ी सारे संभाग में होगा और आपके लिए अच्छी खबर है क्योंकि आपको ज़्यादा दूर जाना नहीं पड़ेगा। बट ये स्पेसिफिक कुछ के लिए इनको हम समझ लेते हैं पूरे न्यूज़ को। आप जैसा कि देख पा रहे होंगे कि पोस्ट बेसिक के साथ होगी अन्य परीक्षाएं, बीएससी नर्सिंग में प्रवेश के लिए परीक्षा संभाग स्तर पर होगी। ठीक है, ये देखिए, राजस्थान स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय की ओर से सत्र 2020-21 में फार्मेसी, नर्सिंग, पैरामेडिकल और फिजियोथेरेपी में प्रवेश के लिए 12 और 13 सितंबर को ऑनलाइन परीक्षा होगी। यहाँ पर सितंबर यहाँ पर कर दिया इन्होंने, सितंबर नहीं है, यहाँ पर क्या है, जनवरी, 12 और 13 जनवरी होना चाहिए, मिसप्रिंट हो गया होगा यहाँ पे। ठीक है, न्यूज़ वालों से, तो यहाँ पर जनवरी आप कर सकते हो, 12 और 13 को है, क्योंकि टाइम टेबल हमने देख लिया था, है कि नहीं। तो यहाँ पर आपकी 12 और 13 जनवरी को होगी बीएससी नर्सिंग परीक्षा। इस बार जयपुर, अजमेर, जोधपुर, उदयपुर, बीकानेर, कोटा व भरतपुर में 7 संभाग स्तर पर होगी। ठीक है, 7 संभाग स्तर पर होगी। पहले क्या होता था, जयपुर आता था आपका, जो बीएससी नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम देने जाते थे जयपुर जाना पड़ता था, बट अब कोविड नाइन्टीन के कारण क्या है, ज़्यादा दूर आपको जाना ना पड़े, तो इसलिए इन्होंने अजमेर, जोधपुर, उदयपुर, बीकानेर और कोटा और भरतपुर इन संभाग में एग्जामिनेशन सेंटर इन्होंने बना दिए हैं। यानी कि आसपास से आपको आपका नंबर आएगा एग्जाम देने का परीक्षा के अंदर। अच्छी बात है आप सभी के लिए, नहीं तो आपको बहुत दूर जाना पड़ता, तो टाइम तो वैसे ही बच गया आपका, टाइम की बचत हो गई आपके। क्लियर, चलो, और दिक्कत भी नहीं आएगी आप पास में एग्जाम देने जाओगे तो। ठीक है, पोस्ट बेसिक और एमएससी नर्सिंग, फार्मेसी और पैरामेडिकल के लिए परीक्षा केंद्र सिर्फ जयपुर रहेगा। ठीक है, ये देख सकते हो कि इनके लिए जो एमएससी नर्सिंग, एमएससी होती है बीएससी नर्सिंग के बाद, एमएससी नर्सिंग, फार्मेसी और पैरामेडिकल वालों के लिए जयपुर ही रहेगा, क्योंकि इनके कैंडिडेट कम होते हैं compare to BSc nursing. BSc nursing में काफ़ी सारे स्टूडेंट होते हैं, जबकि इन सेक्टर में कम होते हैं, तो यहाँ पर जयपुर ही रहेगा इनका। तो परीक्षा में गड़बड़ी रोकने के लिए RUHS ने देखो सख्त पाबंदी, पूरा टाइट रखा है मामला, ठीक है। RUHS ने फ्लाइंग स्क्वाड और ऑब्जर्वर नियुक्त किए हैं। अब आप सोच रहे हो सर ये फ्लाइंग स्क्वाड क्या होता है, ऑब्जर्वर क्या होता है, तो बिल्कुल हम आपको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे कि फ्लाइंग स्क्वाड क्या होता है, ऑब्जर्वर क्या होता है। सो गाइड, फ्लाइंग स्क्वाड एक तरह से पुलिस टीम ही होती है जो निगरानी रखती है, कोई भी परीक्षा केंद्र हो रहा है वहाँ पर कोई भी घपलेबाजी होने से रोकती है, कोई भी फ्रॉड हो रहा है तो उसको रोकती है और बहुत ही सख्त होता है इनका नियम। अभी हम आपको समझा देंगे, पुलिस टीम आपने देखी होगी। चलो हम आपको पूरा डिटेल से बता देते हैं कि फ्लाइंग स्क्वाड क्या होता है। सो गाइज, फ्लाइंग स्क्वाड एक तरह से पुलिस टीम ही होती है जो परीक्षा केंद्र पर नियंत्रण रखती है कि कोई भी यहाँ पर फ्रॉड ना हो, चीटिंग ना हो, इसको रोकती है और काफ़ी सारी ये तैयारियाँ करके आती है और कहीं किसी भी टाइम पे चेकिंग कर सकते हैं। तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, अपनी ईमानदारी सारी आपको वहाँ पर रखनी है, नहीं तो फ्लाइंग स्क्वाड आपका पता है क्या कर सकती है, कुछ एफ I R भी दर्ज हो सकती है आपके खिलाफ, कोई भी आपको ऐसी घपलेबाजी नहीं करनी है। तो पूरी सिक्योरिटी तैयार की है RUHS ने, ठीक है। तो ये होता है फ्लाइंग स्क्वाड। आपको डिटेल में और बता देते इसके बारे में। सो आप फ्लाइंग स्क्वाड को उड़न दस्ता भी बोल सकते हो और ये एक पुलिस टीम होती है जो परीक्षा केंद्र पर नियंत्रण रखती है। इसका काम ये है कि यह सुनिश्चित करे कि परीक्षा में किसी भी तरह की कोई नकल नहीं होनी चाहिए। उड़न दस्ता परीक्षा केंद्र पर बिना किसी पूर्व सूचना के किसी भी समय आ सकती है, बिना इन्फॉर्म किए कभी भी आ सकती है और अपनी जांच पड़ताल का काम शुरू कर सकती है। जी हाँ, बिल्कुल बिना बताए कभी भी आ सकती है। परीक्षा शांतिपूर्ण हो इसके लिए कई मौक़ों पर परीक्षा केंद्रों के अंदर भी आंतरिक पुलिस भी नियुक्त रहती है, पूरा सिक्योरिटी रहता है गाइस, ठीक है। तो ये होते उड़न दस्ता, एक प्रकार से पुलिस टीम होती है। अब आप बोलेंगे सर ऑब्जर्वर क्या होता है, तो ऑब्जर्वर होता है निरीक्षक। जी हाँ बिल्कुल, ऑब्जर्वर निरीक्षक होता है जो वहाँ का निरीक्षण करता है। क्लियर? तो ये दोनों टर्म हमने क्लियर कर दी। चलते आगे की ओर। सो गाइज आपका फ्लाइंग स्क्वाड और ऑब्जर्वर क्लियर हो गया। आगे लिखा है कि विश्वविद्यालय की ओर से जारी कोविड नाइन्टीन की सख्ती से पालना और ऑनलाइन परीक्षा के नियमों की पालना के लिए सेंटर्स को निर्देश दिए गए हैं। देखो कोविड नाइन्टीन है तो मास्क तो लगाना अनिवार्य है, सैनिटाइजर का उपयोग करना अनिवार्य है और सोशल डिस्टेंसिंग तो आपको बनाए रखनी है वहाँ पे। ऐसा नहीं कि ग्रुप बना लो, ठीक है, ऐसी गलती मत करना, किस क्या पता आपको किसी को क्या हो रहा हो, ठीक है। आगे यहाँ पर लिखा हुआ है इन्होंने, क्लियर। सो गाइज आपके लिए यहाँ पर बता दिया गया है कि कितने स्टूडेंट बीएस नर्सिंग का एग्जाम दे रहे हैं, कितने स्टूडेंट पोस्ट बीएससी का और कितने स्टूडेंट एमएस नर्सिंग का, ठीक है। सो गाइज बीएस नर्सिंग के कुल सोलह हज़ार छः सौ तिरानवे, ठीक है, और पोस्ट बेसिक नर्सिंग जो होती है उसमें ग्यारह सौ सत्ताईस और एमएस नर्सिंग पाँच सौ सोलह छात्र शामिल है। बीएस नर्सिंग में सोलह हज़ार छः सौ तिरपन है गाइड, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, बहुत सारी तादाद में है, तो कंपटीशन हाई है।
थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, है ना। कौन सी प्रवेश परीक्षा कब होगी ये भी जान लो। 12 जनवरी को पहली पारी में फार्मेसी, डिप्लोमा व बैचलर की सुबह 10 से 12 बजे। वैसे आपको बेसिकली टाइम टेबल हमने बता दिया था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है RUHS की साइड पे, ठीक है। सुबह 10 से 12 बजे तक होगी। और दूसरी पारी में post basic B S nursing, M S nursing और फिजियोथेरेपी की 2 से 4 बजे तक, ठीक है ना, अलग अलग पारियों में होगी। 13 जनवरी को पहली पारी में तो बी एस नर्सिंग का होगा सुबह 10 से 12, जल्दी पहुंच जाना है आपको, 10 से एग्ज़ाम स्टार्ट है आपका। वह दूसरी पारी में यूजी पैरामेडिकल दोपहर 2 से शाम को 4 बजे तक पैरामेडिकल का एग्ज़ाम होगा। क्लियर? तो ये यहाँ पर इन्होंने क्लियर कर दिया है। चलते आगे और, और भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर है तो पूरा हम यहाँ पर देखेंगे। परीक्षा तो इन्होंने क्लियर करी दी। सो गाइज, जैसा कि अभी आपने देखा कि आपके B S nursing entrance exam में 16,900 के लगभग कैंडिडेट है। ऐसे में आपको पता ही लग गया होगा कि कंपटीशन कितना हाई है, कट ऑफ ज़्यादा जाएगी कम जाएगी, ये तो आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, क्योंकि कट ऑफ डिपेंड करते हैं आपके एग्ज़ाम पे। अगर आपका एग्ज़ाम ईजी आता है, सिंपल क्वेश्चन आता है, तो कट ऑफ ज़्यादा जाएगी, ठीक है। कुछ मत होना, कट ऑफ ज़्यादा चली जाती है। मान लो आपका पेपर हार्ड आता है, बहुत ही हार्ड, तो कट ऑफ कम चली जाएगी। ऐसे में भी आपके चांसेस रहेंगे कि कट ऑफ तो पेपर हार्ड ईजी पे डिपेंड करती है, ठीक है। और स्टूडेंट अधिक है कम है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको अपनी मेहनत पर विश्वास रखना है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी अगर आपकी मजबूत है तो आपका सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ बिल्कुल। और अभी अपडेट देखेंगे हम एडमिट कार्ड का भी यहाँ पे, ठीक है ना। हम आपके साथ हैं, बिल्कुल भी आपको नहीं घबराना है। और उससे पहले आपने इसका नोटिफिकेशन तो देख लिया था ना गाइज, लेटेस्ट अपडेट पे क्लिक करके देख लेते। एडमिट कार्ड आपका 2-3 दिन में आ जाएगा, 2-3 दिन में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, बेशक रहिए, ओपन हो रहा है। वहाँ पर जो डेट दे रखी थी आपको इस वाले मैट्रिक का है, क्योंकि लाइव आपके सामने हम आपको दिखा रहे अपडेट आई है कि नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इसमें छिपी रहती है, है कि नहीं। तो थोड़ा सा गौर से देखना है हमको। एडमिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन यहीं पर आपको मिलेगी और यहीं से आप एप्लीकेशन फॉर्म एंटर करके अपना एडमिट कार्ड निकाल सकते हो। 2-3 दिन में यहाँ पर लिंक आ जाएगा और यहीं से आपको अपना एडमिट कार्ड मिल जाएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे सर एडमिट कार्ड कब आएगा कब आएगा, 2-3 दिन में आ जाएगा आपका एडमिट कार्ड, ठीक है। जी हाँ बिल्कुल, आपका एडमिट कार्ड 2-3 दिन में आपके सामने हाजिर हो जाएगा। और यहाँ पर नोटिफिकेशन अभी एडमिट कार्ड के लिए कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, बस आपको डेट थोड़ा सा ध्यान रखनी है।
न्यूज़ में तो क्या है कि मिसप्रिंट हो जाता है, बट यहाँ पर जो एक्चुअल डेट है ना, यही आपकी डेट है, ये वाली। और एग्जामिनेशन सेंटर सात संभाग में होगा आपकी बार। अच्छी बात है आप सभी के लिए। तो इस, इसी इसी को याद रखना है आपको, पढ़ाई पढ़ाई में आप भूल ना जाओ टाइम टेबल। इस टाइम टेबल को लिख के कहीं पर चिपका दो या तो कि हमको तेरह बी एस नर्सिंग वालों को तो तेरह को जाना है, और ये जो फार्मेसी वाले हैं, पोस्ट बेसिक नर्सिंग वाले, एम एस नर्सिंग वाले, फिजियोथेरेपी वाले, इनको बारह को जाना है, ठीक है। क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट फॉलो फॉलो में क्या पता डेट ही भूल जाए, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखना इस डेट को, और टाइम भी ध्यान रखना। और आपको कहाँ पर जाना है ये तो आपके एडमिट कार्ड में आपको बता दिया जाएगा कि आपको कहाँ पर एग्ज़ाम देने जाना है, ठीक है ना। और एडमिट कार्ड दो तीन दिन में आने वाले हैं, और तैयारी हम आपकी करवाए रहे हैं JK loan job channel पर। JK loan job channel, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। रोजाना वहाँ पर हम फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के प्रैक्टिस क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं, क्योंकि इसी में से तो आपके क्वेश्चन बनेंगे ना, तो वही क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं वहाँ पे। अभी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपकी जो साइट यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ठीक है। वहाँ पर जो न्यूज़ वालों ने दी थी वो न्यूज़ की आपकी जो अब एग्जामिनेशन सेंटर काफ़ी जगह है, ठीक है ना। तो अच्छी बात है आप सभी के लिए। और यहाँ पर अपडेट चेक करते रहना, लिंक कभी भी आ सकता है। और लिंक आते हैं अपने एप्लीकेशन फॉर्म नंबर डाल के चेक कर लेना एडमिट कार्ड कि कहाँ पर नंबर आया है, ठीक है ना। तो यहाँ से आ जाएगा। और वैसे बेसिकली हम वीडियो बना देंगे और दो तीन दिन में आपका एडमिट कार्ड आपके सामने आ जाएगा।